कुर्णावारस रूपी महमारी विक्राल रूप ले चुकी है जिससे बशने का उपाए अभी तक कोई भी नहीं ढून सका है चुकी अभी तक इससे बशने का सिर्फ एक ही उपाए नजरा रहा है और वो है सोशल डिस्टेंसिंग और लॉकडाउन क्योंकि यही मात्रेक रास्ता है जिससे कोरोना वाइरस की चेन को तोड़ा जा सकता है इसलिए भारत में सरकार द्वारा देश को ही लॉकडाउन कर दिया गया है ताकि लोग अपने अपने घरों में सुरक्षित रहें और कोरोना वाइरस के संक्रमन को फैलने से रोका जा सके आपको बताते कि कोरोना वाइरस से पहले भी दुनिया 1918 में Spanish Flu का शिकार हो चुकी है Spanish Flu की वजह से पूरी दुनिया में कम से कम 5 करोड लोग की जान चली गई थी केवल भारत में ही इस वाइरस की वजह से 1 करोड 20 लाग लोग की जान गई थी चलिए आपको बताते हैं कि जानवरों से ही क्यों फैलते हैं वाइरस आज हम ना सर्फ कोरोना वाइरस की बात करेंगे बलकि कई ऐसे और भी वाइरस हैं जो जानवरों से ही फैलते हैं चीन से हाल ही में दो वाइरस सामने आये हैं एक कोरोड़ा वाइरस और एक हंता वाइरस बता दे कि चीन के वेट मार्केट में जानवरों जिन में सुर, साप, मेंड़क और चमगाधर समेथ कई जानवरों को खुले में ही काट कर बेचा जाता है जिसके चलते वहाँ इन पस थूक आदी खुले में ही पड़ा रहता है जिसे वाइरस पनपते हैं और जब मार्केट में लोग खरीददारी करने आते हैं तब बड़ी ही आसानी से ये वाइरस मनुष्यों के शरीर में प्रवेश कर लेता है सन 1986 में चीन सरकार नियो वाइल लाइफ प्रोटेक्शन कानून के तहत इन जानवरों की खेती को कानूनन सुरक्षित कर दिया था जिसके बाद ही चीन में वेट मार्केट जादा बढ़ गया और साथी साथ वाइरस का भी खत्रा और जादा बढ़ गया कुल मिलाकर चीन को पूर्टेया कोरोना वाइरस के लिए जिम्मेदार माना जाता है आपको बता दे कि एक रिपोर्ट के अनुसार चीन जंगली जानवरों का व्यापार करना चाहता था जिस पर कोरोना वाइरस की वजह से अब रोक लगा दी गई है झाल झाल